आप लोगों ने मूवीज में सूपर हीरो को तो प्लेन को लेंड कराते हुए और पैसेंजर की जान बचाते हुए देखा होगा लेकिन रियल लाइफ में भी एक ऐसा इंसिडेंट हो गया जो किसी मूवी के स्टंड से कम नहीं था यह बात है 2014 की जब एक पैसेंजर प्लेन को लेंड करना था लेकिन जैसे ही पाइलेट नहीं टायर्स को खोला तो आगे वाला टायर धंग से खुला ही नहीं अब अगर उसी सिचुवेशन में वो लेंड करवाता तो पक्का कुछ न कुछ बड़ा एक्सिडेंट होता लेकिन इतने में होती है हमारे सूपर हीरो की एंट्री विद पिक अप वो एक जीप लेके आता है और आगे के टायर को करवाता है लैंड अपनी जीप में और फिर प्लेन धंग से लैंड होता है ये घटना किसी स्टंड से कम नहीं है बहराल उसने अपनी जावाजी से बहुत से पेसेंजर्स की जान बचाई तो इस बंदे के लिए एक लाइक तो बनता है जब रतन टाटा ने पहली बार अपनी ड्रीम कार टाटा इंडिका को बजार में उतारा तो उसका रिस्पोंस बहुत ही खराबता घाटे में जाते होगी कमपनी को देखकर शेयर होल्डर्स ने कहा कि हमें एक एक कमपनी बेच देनी चीए ना चाहते हो भी Tata इसे बेचने के लिए US Ford से मिटिंग के लिए गए लेकिन उस मिटिंग में Ford ने Tata का मान करते होगे कहा कि अगर तुम्हें कार बिजनस की इतनी समझी नहीं थी तो इस कार की लॉंचिंग में इतना पैसा क्यों लगा दिया साथी साथ एक कहा कि इस कंपनी को खरीद करम तुम पे एहसान कर रहे हैं Tata ने यह सुनके कार कंपनी को बेचने से इंकार कर दिया इंडिया वापस आये और इस कंपनी के लिए इतनी मेहनत की कि इसे वापस अपने पैरों पर खड़ा कर दिया साथी साथ फोर्ड के घाटे में जाते हुए दो लग्जरियस ब्रांड जैगुआर एं लैंड रोवर को खरीद के धमाका कर दिया गाइस अपमान सभी का होता है लेकिन महाल लोग अपने अपमान का बदला अपनी प्रोग्रेस से लेते एक बार एक जहाज के इंजन ने काम करना बंद कर दिया और वहाँ के लोग उसे ठीक भी नहीं कर पा रहे थे और इसलिए एक 40 वर्षिये experienced इंजिनियर को वहाँ पे बुलाये गया उस इंजिनियर ने जहाज के इंजन को बड़े ध्यान से देखा और फिर उसके बाद अपने बैक से खतोड़ा निकाला और फिर इंजन के एक specific जगा पर हतोड़े को मारा तो इंजन चालू हो गया तीन दिन बाद इस इंजिनियर ने जहाज के मालिक को लगबब 10,000 डोलर का एक बिल भीजा जहाज का मालिक 10,000 डोलर के बिल को देखके हैरान रहे गया उसने कहा कि तुमने किया ही क्या है हतोड़ा ही तो मारा है इसके लिए 10,000 डोलर का बिल गाइज आप याद रखिए कि बिल एक्चुली काम से जादा बंदे की experience का होता है कई बार कुछ लाइने लिखने में बहुत छोटी होती है लेकिन उनका मतलब इतना गहरा निकलता है कि वो दिमाग पर सीधे असर डालती है उन्हें में से एक लाइन में आज आप लोगों को सुनाने वाला हूँ, जराधान से सुनेगा किसी ने कहा था कि पुराने जमाने में फोन जब तार से बंदा होता था तो इनसान फ्री था लेकिन आज जब फोन वाइरलेस है तो इंसान उस छोटे से डिवाइस के साथ चिपका रहता है यानि कि अपनी अजादी को खो चुका है अब इस बात से कितना इत्तफाक रखते हैं कोमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसे इमेजिंग वीडियो के लिए शेयर सब्सक्राइब और लाइक मिलता अगले वीडियो में